दोस्तों, लोग इस पौधे को कचरा समझ रहे थे, लेकिन जब इसका आप फ़ायदा जानेंगे ना तो आप दंग रह जाएंगे। इस पौधे के एक पत्ते ने तहलका मचा के रख दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये जो पौधा आप देख रहे हैं ना, ये बहुत ही चमत्कारी पौधा है और ये जंगलों में अपने आप ही उत्पन्न हो जाता है। बरसात के समय में ये जंगलों में अपने आप उत्पन्न होता है। दोस्तों, इसके मैं फ़ायदे बताऊंगा, इसके लाभ बताऊंगा, तो आप इसको संजीवनी बूटी से कम नहीं मानेंगे। दोस्तों, ये देखिए, ये है इसका पत्ता। ये देखिए, ये पत्ता है इस औषधि का, दिव्य औषधि का, महा औषधि का। ये देखिए, ये पत्ता है। और दोस्तों, इसको आप कैसे यूज करेंगे और कैसे इसका फ़ायदा लेंगे वो अपने इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये जो पत्ता है, इसको अगर आप तोड़ते हैं और तोड़ने के बाद अगर पानी डाल करके इस तरीक़ा से अगर लगा देते हैं आप, तो यहाँ से नया पौधा अपने आप ही उत्पन्न हो जाता है। ये अपने आप ही लग जाएगा, अपने आप ही उत्पन्न पौधा हो जाएगा, कहीं से भी इसको तोड़िएगा। दोस्तों, अगर आप सुबह खाली पेट इसका सेवन करते हैं, जिस तरीक़ा से मैं बता देता हूं, तो ये आपकी बवासीर को दूर कर देता है। अगर आपने ऑपरेशन करा लिया है और बवासीर नहीं जा रही है, तो ऐसे में आप इस पत्ते को मेरे बताए अनुसार यूज कर लीजिए, तो बवासीर खूनी हो या बादी, सभी प्रकार की बवासीर खत्म हो जाती है। साथ ही साथ दोस्तों, जिनको हार्ट अटैक की शिकायत है, बीपी की समस्या है, या फिर दोस्तों जिनको पथरी की समस्या है, जिनको किडनी की समस्या है, जिनके गुर्दों में कोई समस्या है, उसको ये जड़ से ख़त्म कर देता है। बहुत ही रामबाण, बहुत ही चमत्कारी दिव्य औषधि पौधा है ये। इसको क्या कहा जाता है मैं दोस्तों बता देता हूँ। इसको कहा जाता है दोस्तों जख्मे हयात। जी हाँ दोस्तों, ये जख्मे हयात है। याद रखिए दोस्तों, इसमें दो तीन प्रजाति के पौधे आते हैं, जिसमें से एक तो है पाषाणभेद, एक होता है पाषाणभेद और दूसरा होता है जख्मे हयात और तीसरा होता है पत्थर चट्टा। जी हाँ दोस्तों, तो ये जख्मे हयात है, याद रखिएगा ये जख्मे हयात है। इसको पत्थर चट्टा भी कह सकते हैं क्योंकि ये पथरी को तोड़ने का काम करती है। अगर आप देखेंगे कहीं पर भी ऐसा स्थान हो तो बरसात में अपने आप ये पत्थरों से निकल करके पैदा हो जाता है, इसलिए इसको पत्थर चट्टा नाम दिया जाता है, क्योंकि ये पथरी जैसी और पथरा को भी चट्ट कर जाता है, सुहा कर देता है, नष्ट कर देता है। दोस्तों चलिए मैं बता देता हूँ पहला कि पथरी रोग में आप इसका कैसे प्रयोग करेंगे। अगर किडनी की कोई समस्या है, पथरी की कोई समस्या है या फिर गुर्दे की कोई समस्या है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, अगर ये छोटे पत्ते आपको मिले ये वाले अगर छोटे पत्ते मिले तब आपको दो पत्ते यूज करना है। इन दो पत्तों को या तो आप चबा लीजिएगा ऐसे ही खाली पेट, या फिर पीस करके भी पी सकते हैं। तो अगर मैं बता देता हूँ, अगर ये छोटे पत्ते हैं तो दो प्रयोग करना है, अगर ये बड़े पत्ते हैं तब आपको एक प्रयोग करना है। अगर पथरी की शिकायत है आपको तो गुरखुरू के काढ़े में, याद रखिए गोखरू जो होता है, गोखरू दाना, तो गोखरू के काढ़े में आप बड़ा पत्ता एक, छोटा पत्ता दो, ऐसे खाली पेट सुबह सुबह यूज कर लीजिए। बस एक महीने के अंदर ही 10 से 15 एम एम तक की पथरी को ये गला करके पेशाब के माध्यम से बाहर निकाल देता है। और जिनका किडनी में कोई समस्या है वो भी दूर हो जाती है। अगर किडनी में इन्फेक्शन है, किडनी में सूजन या दर्द है, तो भी किडनी की सभी प्रकार की समस्या में इसका यूज कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों इसका जो प्रयोग है वो है बवासीर के लिए। तो बवासीर के रोगी समझ लीजिए, जिनको बवासीर की समस्या है, पुरानी बवासीर है, नई बवासीर है, वादी बवासीर है, या फिर आपको खूनी वाली बवासीर है, मस्से हो गई है, ऐसे में आप ले लें एक पत्ता, ये वाला जो देख रहे हैं ना, एक पत्ता ले ले और एक पत्ता आप ले ले नागदौन का, नागदौन, एक पत्ता नागदौन का और एक पत्ता पाषाणभेद का, ये जो देख रहे हैं जख्म हयात, और दोनों पत्तों को मिला करके चबा चबा करके अच्छी तरीक़ा से आप सेवन कर लें सुबह खाली पेट। तो ऐसा करने से ही बब-, जो बवासीर की समस्या है वो ख़त्म हो जाती है। दोस्तों तीसरा इसका जो बहुत महत्वपूर्ण प्रयोग है वो है आपके दिल को स्वस्थ रखने के लिए। जी हाँ दोस्तों, दिल को मजबूत रखता है, ये दिल को स्वस्थ रखता है, बहुत ही अच्छा काम करता है ये दिल के मरीजों के लिए। ऐसे में आप करेंगे क्या, वो भी आपको मैं बता देता हूँ। जिनको दिल की समस्या है, जिनको दिल धड़कता है, दिल कमज़ोर है या फिर बीपी की समस्या है, तो ऐसे में आप करेंगे क्या, मैं आपको बता देता हूँ। एक पत्ता लेना है आपको, ये जख्म हयात का ये बड़ा वाला पत्ता ले ले, छोटे पत्ते हैं दो, इसका एक नियम होता है कि छोटे पत्ते हैं तो दो लेना है, बड़ा पत्ता है तो एक लेना है। तो ऐसा अगर आप ले लेते हैं और ले करके एक पत्ता अर्जुन का ले ले, अर्जुन, अर्जुन कोह, कोहा जिसको बोला जाता है, एक पत्ता अर्जुन का, एक पत्ता इस जख्म हयात का, पाषाणभेद का। फिर आप ले करके और इसको आप सिलबट्टे से पीस करके अच्छी तरीक़ा से महीन कर लें, हल्का सा पानी डाल करके, फिर कपड़े से छान करके और जो रस निकले उस रस को पी जाए। तो ऐसा करने से दिल मजबूत होता है, दिल की बीमारियां दूर होती हैं, दिल की धड़कन दूर होती है और जो बीपी की समस्या है वो ख़त्म हो जाती है। दोस्तों बहुत ही चमत्कारी है, बहुत ही गुणकारी है यो। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।